आज Chunavi thali पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मध्य प्रदेश में मंत्री, पर्यटन और संस्कृति मंत्री Surendra Patwa जी साथ हैं। Surendra Patwa जी, बहुत बहुत स्वागत है Zee News में। तो चलिए आपके साथ हम खाना तो शुरू खाने की शुरुआत करने जा रहे हैं। Chunavi thali में आपसे चर्चा करेंगे। तो क्या स्थिति है, लग रहा है आपको? अब तो कम ही दिन बचे हैं मतदान के लिए।
मध्य प्रदेश में आ, सरकार चौथी बार भी आ, शिवराज जी के नेतृत्व में बनने जा रही है और मुझे लगता है कि जो पिछले छः महीने साल भर में जो माहौल बना है, कांग्रेस प्रतिदिन पीछे होती जा रही है।
जी,
धरातल पर जो काम है वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार के और हमारे कार्यकर्ताओं के काम है।
इनकी नीयत में खोट है, आपको पहचान नहीं है इनकी नीयत में कितनी खोट है। ये कहते थे नर्मदा साफ करेंगे, गंगा साफ करेंगे। कौन सी नर्मदा साफ हुई? कौन सी गंगा साफ हुई? करोड़ों रुपए लूट लिया।
कोई ऐसा सगा नहीं जिनको इन्होंने ठगा नहीं।
चलिए खाना भी साथ साथ खाते जाते हैं। शिवराज जी, चूँकि आपकी पार्टी की सरकार पंद्रह साल से है और पंद्रह साल बहुत ज़्यादा होता है, तो कहीं ना कहीं पब्लिक में ये फीलिंग आने लगती है कि बहुत अब चेंज होना चाहिए।
जी,
आपको नहीं लगता वो एक वो फील कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए नुकसान कर सकता है?
ये सिर्फ कांग्रेस के द्वारा प्रचारित किया गया है। सामान्यतः जब भी कोई चुनाव होते हैं तो उसके रिजल्ट आने के ऊपर ही तय होता है कि किसकी सरकार बन रही है। पर मुझे ऐसा लगता है, मेरा व्यक्तिगत सोच है कि कांग्रेस के द्वारा मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, प्रिंट मीडिया में, हर तरफ ये बात जोरों से रखी जा रही, लेकिन जो धरातल पर वास्तविकता है, जिस तरह से हमारे सभी मिनिस्टर्स, एम एल एज, सब लोगों ने जो काम किया है, खासकर जो हमारी पांच सात ऐसी योजनाएं हैं मध्य प्रदेश में जिनको नीचे धरातल तक उतारने का काम हम सब लोगों ने मिलकर किया है।
मुझे फिर से मौका दो, मेरा काम तो अधूरा रह गया है। इसके बाद बीस हजार किसान नहीं, चालीस हजार किसान आत्महत्या करेंगे। अधूरा रह गया मेरा काम।
कई मुद्दे ऐसे हैं जिनको लेकर जनता की नाराज़गी है, खासकर बिजली की। चलिए ठीक स्थिति है, लेकिन कुछ इलाकों में सड़क, खुद उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में कई बार उनके परिवार को पब्लिक की शिकायतें सुनने को मिली, नारे झेलने पड़े।
देखिए, जहाँ तक आपने बिजली की बात कही, पहले दो घंटे चार घंटे बिजली नहीं आती थी, आज चौबीस घंटे में से दस मिनट बिजली जाती तो लोगों को लगता बिजली नहीं है। पहले सड़कों के मामले में दस प्रतिशत सड़कें भी नहीं थी, आज नब्बे प्रतिशत सड़कें हैं, लेकिन लोग वो नहीं देख पाते हैं, दस प्रतिशत देखते हैं। कुल मिलाकर मैं हर समय इस बात को कहता हूँ कि विकास के मामले में अगर ग्लास आधा भरा या आधा खाली है, आपका देखने का नजरिया होना चाहिए। कुल मिलाकर मुझे ऐसा लगता है कि चाहे वो सड़क की बात हो, चाहे विकास की बात हो या बिजली की बात हो, हर तरफ हमारी सरकार ने पिछले पंद्रह सालों में वो करके दिखा दिया जो किसी भी देश में कोई भी बीमारू राज्य को यहाँ तक पहुँचाने में जितनी मेहनत आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने व्यक्तिगत रूप से की, और खासकर हमारे को भारतीय जनता पार्टी का जो संगठन है, पूरे देश में प्रधानमंत्री जी, अमित शाह जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष, ये सब लोग कहते हैं कि अगर बहुत अच्छा काम करने वाली कोई सरकार मध्य प्रदेश में है तो देश में सबसे नंबर वन पर यह सरकार है।
Surendra Patwa जी, कल मैं बात कर रहा था एक दुकान पर, तो उस दुकानदार का कहना था मुख्यमंत्री को लेकर कि शिवराज जी की एक खासियत ये भी है कि उनके साथ माइनॉरिटी भी दिखती है, वो ऐसा फेस है कि उसको लेकर भी चलते हैं।
जी।
लेकिन इस बार जो मुद्दे हैं, मंदिर मुद्दा भी गर्मा रहा है, आपको लगता है कि राम मंदिर मुद्दा भी मध्य प्रदेश में कुछ असर डालेगा या मुद्दा रहेगा चुनाव में?
देखिए, कोई राम मंदिर का मुद्दा कोई बनाया नहीं गया है, स्वाभाविक रूप से जो मांग है वो मांग है, और सिर्फ कहने के लिए कि चुनाव में हम बात करते हैं ऐसा नहीं है, हर समय। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार सिर्फ मंदिर मुद्दे पे बात नहीं करती, मुस्लिम वर्ग के भी मुद्दे, चाहे वो तीन तलाक का मुद्दा हो, हर मुद्दे पर बात करती है। और मुझे जहाँ तक लगता है हमारे मुख्यमंत्री जी ने हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, उस नारे को कहीं ना कहीं धरातल पर सार्थक करने का काम किया है।
व्यापम घोटाले को स्कैम ऑफ सेंचुरी कहा जाता है। मध्य प्रदेश में जिसके पास पैसा नहीं है, जो चीटिंग नहीं कर सकता है, वो एग्जाम पास ही नहीं कर सकता है। शिवराज सिंह जी की देन है।
कि क्या रखा है किताबी संसार शेष में, आओ बिना पढ़े बनो डॉक्टर मध्य प्रदेश में।
यानी काम खूब हो रहा है।
बहुत हो रहा है। ये कह देना कि एंटी इनकम्बेंसी है, स्वाभाविक रूप से जब हम काम करते हैं तो काम करने वाले व्यक्ति से ही गलतियां होती, जो काम नहीं करता है।
बिल्कुल। तो आपको रहता है कुछ ऐसा रह गए ऐसे कुछ काम जो बीते पंद्रह साल में होने चाहिए थे, जिनको प्रायोरिटी पर रखा जाना चाहिए था, वो अब सरकार प्रायोरिटी पर रखेगी?
जब आप काम करते हैं तो बहुत सारे काम होते हैं। अब आप देखेंगे सीमित बजट में आपको वो सब कुछ करना पड़ता है। मध्य प्रदेश में लगभग पचपन हज़ार गाँव है, हमारे डिस्ट्रिक्ट में तेरह सौ और मेरी विधानसभा में तीन सौ। क्या साठ साल में कांग्रेस ने वो सब कुछ कर दिया था?
हम पंद्रह साल का अगर लेखा जोखा लेकर चलें तो अभी भी मैं कहता हूं, मैं खुद स्वीकार करता हूं इस बात को, सरकार ने बहुत सारे काम किए हैं, लेकिन उसके बाद भी हमारा प्रदेश सवा सात करोड़ का प्रदेश है और यहाँ पर माननीय मुख्यमंत्री जी ने, चाहे वो शहरी क्षेत्र हो, कस्बा हो, हमारा ग्राम पंचायत का एरिया हो, हर जगह का विकास करने का काम किया है।
लेकिन पटवा जी, ये कहा जा रहा है कि इस बार की हर बार तो BJP टारगेट करती थी दिग्विजय सिंह को, दिग्विजय सिंह की नेगेटिविटी थी, जनता में छवि थी, लिहाजा BJP जीत जाती थी। इस बार तो BJP को कांग्रेस चांस ही नहीं दे रही है दिग्विजय सिंह को टारगेट करने के लिए। दिग्विजय सिंह ने अपने आप खुद पीछा कर लिया।
दस साल वो मुख्यमंत्री रहे हैं, आज भी दस साल के मुख्यमंत्री को उन्होंने साइडलाइन क्यों किया, ये उनसे पूछिए। आज उनके पास कोई मुख्यमंत्री के लिए चेहरा नहीं है। कहने के लिए सिर्फ ये कह देना कि हम एक साथ हैं, यहाँ पर इतना ज़बरदस्त आपस में इनका गुटबाजी है और मुझे लगता नहीं सत्तर अस्सी सीट से ज़्यादा ये लोग कर पाएंगे, बहुत अगर खींच लिया तो।
जो सिंधिया परिवार के साथ खड़ा रहता है, सिंधिया परिवार उसके लिए तलवार भी बनेगा और ढाल भी बनेगा।
हम घोषणा नहीं करते, हम वचन देते हैं। किसानों किसानों का कर्जा माफ और BJP साफ।
लेकिन एक सौ पैंसठ सीटें पिछले बार थी, तो अब उससे ज़्यादा तो सीटें बढ़ेंगी नहीं, कुछ घटेंगी ही आप लोगों को।
देखिए, चुनाव का माहौल और चुनाव की जो तैयारी होती है, हम तो लगते हो दो सौ तीस सीटों के लिए लड़ रहे हैं और जब दो सौ तीस सीटों के लिए आप लड़ते हो तो आप एक भी सीट ऐसे नहीं चाहते हो कि आपकी सीट चली जाए। और चुनाव के जब रिजल्ट आते हैं तो आपको मालूम होता है कि कभी कभी ऐसे रिजल्ट आते हैं कि कांग्रेस केंद्र में चालीस सीटों पर रह जाती है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी पूर्ण बहुमत की तीस सालों में। मुझे नहीं लगता कि सिर्फ हवा बना देना, कुछ विज्ञापन ऐसे बना देना जिसके कारण से भारतीय जनता पार्टी के बारे में आप माहौल क्रिएट कर दो कि सरकार ने कुछ नहीं किया। मैं तो पूछना चाहता हूं,
कांग्रेस तो यही कह रही है कि विज्ञापन की सरकार है, विज्ञापन कांग्रेस खूब चला रही थी आप लोग।
अभी कांग्रेस नहीं चला रही, जब कांग्रेस सरकार में हुआ करती थी उन्होंने क्या किया? जब उन्होंने मीसा तक उन्होंने लगाया उन्नीस सौ सतहत्तर में। आप अगर बात करते तो आपकी खुद की भी बात करना चाहिए, सिर्फ आरोप लगाने के लिए आरोप लगा दे और उसको साबित नहीं कर पाए।
मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में पचहत्तीस पचहत्तीस लाख बेरोजगार युवा हैं और पिछले दो सालों में पिछले दो सालों में बेरोजगारी दुगनी हो गई है।
ग्यारह के बाद, ग्यारह दिसंबर के बाद जब गिनती होगी, बारह तारीख आएगी, और कमलनाथ की चक्की चलती है देर से, पर बहुत बारीक पिसती है।
लेकिन एक और बात है, मैं आपको से पूछना चाहूँगा, ये कई बार चर्चा में आया कि मध्य प्रदेश में ब्यूरोक्रेसी हावी है, ब्यूरो ब्यूरो ब्यूरोक्रेट सरकार चलाते हैं, ये मुद्दा आपको कहीं ना कहीं नुकसान नहीं करेगा?
अमित शाह जी ने सबकी क्लास ली, मिनिस्टर्स में तो मैं स्वयं भी था सबके साथ, कोई ऐसी बात नहीं हुई और कोई फटकार लगाने की बात नहीं हुई। अंदर क्या हो रहा है, बाहर क्या बताया जा रहा है, स्वाभाविक रूप से हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तो हमें हमेशा शीर्ष नेतृत्व से कुछ न कुछ टिप्स मिलते हैं और उन टिप्स पे हम लोग काम करें। और बिना टीम के, चाहे वो हमारे सरकारी अधिकारी हों, कर्मचारी हो, बिना टीम के आप काम नहीं कर सकते। संगठन के मामले में भी अगर आपकी टीम होगी तो आप काम कर पाएंगे। एज ए मुख्यमंत्री अगर उनकी टीम नहीं होगी उनके साथ, मंत्रिमंडल के सभी मंत्री, विधायक, अधिकारी, मध्य प्रदेश में वो सब कुछ काम करना है।
एक तरफ कंस मामा, एक तरफ शकुनी मामा, और कलयुग के जमाने में हमारे मामा वल्लभ भवन में बैठे हुए हैं।
तो भोजपुर विधानसभा सीट पर आप कितने मार्जिन से हरा रहे हैं सुरेश पचौरी को,
देखिए तो जनता तय करेगी, पर मुझे लगता है कि
या फिर मुश्किल चुनौ, चुनौती ज़्यादा है इस बार?
नहीं नहीं देखिए, चुनौती को तो हम लेके चलते हैं। जिस दिन से भी चुनाव हुआ तब से लेकर अभी तक हम लोग काम कर रहे हैं। हम लोगों ने पिछले दस सालों में जो धरातल पर काम किए हैं, डेवलपमेंट लेकर हम लोग सामने जा रहे हैं। आज भी हमारे सामने वाले प्रत्याशी जोड़ तोड़ की राजनीति कर रहे हैं, पैसा बहाने का काम कर रहे हैं। अब पूरे भोजपुर क्षेत्र में अगर उनको हमारी चुनौती नहीं होती तो राहुल गांधी जी को क्यों बुला रहे हैं, वो कमलनाथ जी को क्यों बुला रहे हैं, वो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को क्यों बुला रहे हैं? इसका मतलब है कि आपके उम्मीदवार कमजोर हैं। पूरे मध्य प्रदेश में मैं खुला रूप से बोलता हूं, मध्य प्रदेश का मंत्री मिनिस्टर होने के नाते, नागरिक होने के नाते, आदरणीय सुरेश पचौरी जी ने जोड़ तोड़ की राजनीति की है, कांग्रेस में टिकट बेचने का काम किया और ढाई महीनों में उन्होंने पूरी मर्यादाएं हमारे भोजपुर क्षेत्र में बिगाड़ दी। जनता में रोष है और उन्होंने उनके जो काले चिट्ठे हैं जनता को सब मालूम होगा कि वो जब Bhopal में थे और Bhopal में किस प्रकार की गुंडागर्दी की राजनीति करते थे, भोजपुर के लोग समझ गए।
तो आपको लगता है कि कांग्रेस जब आती है तो गुंडागर्दी बढ़ जाती है प्रदेश से, ये भी वजह है कि शिवराज सरकार?
आपने भोजपुर भोजपुर का सवाल मुझसे पूछा है, मैं भोजपुर के सवाल पर बोल रहा हूं कि कांग्रेस के हमारे सम्मानीय आदरणीय सुरेश पचौरी जी, केंद्रीय मंत्री, रक्षा मंत्री, प्रदेश में कांग्रेस के अध्यक्ष, वो टिकट बेचने का काम कर रहे हैं, वो जोड़ तोड़ की राजनीति कर रहे हैं।
जी जी।
हमारे यहाँ धरातल पर जाए, लोगों के बीच में जाए, पांच साल में आए नहीं और ढाई महीने में आकर, और एक मुझे ख्याल आता है, वो एक सपना है, सपने में देखा एक सपना, कमलनाथ जी और ज्योतिरादित्य जी मुख्यमंत्री बन रहे हैं। अब इनका सपना देख रहे हैं और इनको लग रहा है कि ये सपना स्वीकार कर रहे हैं और मैं मैं मुख्यमंत्री मैं बन जाऊंगा लड़के।
तो आपको लगता है कि पैराशूट उम्मीदवार पैराशूट उम्मीदवार है?
पहले यस, पहले तो आप जीत के बताइए।
यहां मध्य प्रदेश में बदलाव आ रहा है। अंडर करंट है, वो दो सौ बीस वोल्ट वाला नहीं है, चार सौ चालीस वोल्ट वाला अंडर करंट है यहां पे। तो बदलाव आएगा, कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी और हम आपको अपने मन की बात नहीं बताएंगे, हम आपकी मन की बात सुनेंगे और आपकी मन की बात पर काम करेंगे आपके लिए।
पहले तो भोजपुर की जनता आपसे सवाल पूछ रही है कि ढाई महीने में आप आए हो, साढ़े चार साल कहाँ थे? और भोजपुर की जनता आदरणीय स्वर्गीय पटवा जी चालीस साल तक पटवा जी ने यहाँ काम किया है। शिवराज जी पांच बार सांसद रहे, सुषमा स्वराज जी हमारी विदेश मंत्री, वो संसदीय क्षेत्र में यहाँ पर काम करती हैं। कुल मिलाकर भोजपुर की जनता समझती है और मैं कहना चाहूँगा आपके माध्यम से कि आदरणीय सुरेश पचौरी जी, खेल उन्होंने शुरू किया है, खेल खत्म हम करेंगे।
बिल्कुल।
मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal के पड़ोस में है भोजपुर। बरसों से भोजपुर सीट पर BJP का कब्जा रहा है। सुंदरलाल पटवा ने भोजपुर सीट पर तीन बार BJP का परचम लहराया और सुंदरलाल पटवा के बाद उनके भतीजे Surendra Patwa को भोजपुर की सीट जैसे विरासत में मिल गई। BJP के Surendra Patwa के खिलाफ भोजपुर के चुनावी रण में उतरे हैं कांग्रेस के कद्दावर नेता सुरेश पचौरी, जो यूपीए सरकार के दौरान केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं। मुकाबला बेहद कड़ा और दिलचस्प है। हालांकि Surendra Patwa दो हज़ार तेरह में सुरेश पचौरी को भोजपुर सीट पर हार का स्वाद चखा चुके हैं। दो हज़ार अठारह में जीत का लड्डू कौन खाएगा, ग्यारह दिसंबर को ये भी तय हो जाएगा।